निश्चित समाकलन। माना कि किसी फलन f of x का कोई प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F ऑफ़ x है, तब स्वतंत्र चर x के दोनों मानों a तथा b के लिए अंतर कैपिटल F ऑफ़ b घटा कैपिटल F ऑफ़ a को a से b की ओर f ऑफ़ x का निश्चित समाकलन कहते हैं तथा इसे निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन। इस प्रकार निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन बराबर कैपिटल F ऑफ़ b घटा कैपिटल F ऑफ़ a, जहाँ f ऑफ़ x का प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F ऑफ़ x है। A और b समाकलन की सीमाएँ कहलाती हैं। A एक निम्न सीमा तथा b एक उच्च सीमा है। प्रायः कैपिटल F ऑफ़ b घटा capital F of a. Capital F of x निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b वाले लेखन का संक्षिप्तीकरण है। निश्चित समाकलन। योग की सीमा के रूप में निश्चित समाकलन। माना कि f ऑफ़ x x का कोई फलन है, जो संवृत्त अंतराल ए बी पर संतत है। एक प्राकृत संख्या n के लिए h परिभाषित है। H बराबर b घटा a बटा n। योग की सीमा h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f इत्यादि a जमा n घटा एक का f गुणा h तक। इस तरह n के अनंत तक पहुँचने को अंतराल a b पर फलन f ऑफ़ x का निश्चित समाकलन कहा जाता है तथा इसे निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन। अतएव निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f ऑफ़ x का समाकलन बराबर सीमा h अप्रोचेस शून्य h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f इत्यादि a जमा n घटा एक का f गुणा h तक।
हम निश्चित समाकलन को परिभाषित कर चुके हैं, जहाँ निम्न सीमा उच्च सीमा से कम है। यदि a b से बड़ा है, तब हम परिभाषित करते हैं। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर घटा निम्न सीमा b तथा उच्च सीमा a के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन। हम निम्न को भी परिभाषित करते हैं। निम्न सीमा b तथा उच्च सीमा a के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर शून्य।